नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका technical Sarthi YouTube channel में। इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं कि आप सचिन टेक यूट्यूब चैनल यानी सचिन भाई की तरह YouTube videos के लिए एकदम अट्रैक्टिव thumbnail कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, YouTube video के thumbnail बनाने के लिए हम pixelLab app का यूज़ करेंगे। इस ऐप को आप प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। pixelLab app बिल्कुल फ्री ऐप है जिसके माध्यम से आप एचडी क्वालिटी के thumbnail बना सकते हैं। जब से सचिन भाई ने प्रोफेशनल thumbnails अपने videos पर लगाना शुरू किया है, तब से ही उनके व्यूज़ 10 से 20 गुना ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं। आप भी सचिन टेक यूट्यूब चैनल की तरह अपने व्यूज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पर pixelLab app open करने के बाद होम पेज कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पर हम टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेंगे और इसे डिलीट कर देंगे। इसके बाद हमें थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इमेज साइज पर क्लिक करना है। सिस्टम वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर हमें youtube thumbnail वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमें ओके दबा देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको बॉक्स वाले बटन पर क्लिक करना है और कलर वाले बटन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमें पिंक कलर सेलेक्ट कर लेना है। बाद हमें गैलरी से एक पीएनजी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर पीएनजी इमेज की साइज़ को अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना है। और मैंने पीएनजी इमेज की साइज़ अपने अकॉर्डिंग सेट कर ली है। उसके बाद इसके बाद आपको एक सन की इमेज को भी ऐड करना है। इस सन वाली इमेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस सन वाली इमेज को हमें इस फोटो के नीचे सेट करना है। इसके लिए हमें लेयर वाले बटन पर क्लिक करना है और इस फोटो को सिलेक्ट करके और नीचे स्क्रॉल डाउन कर देना है और उसके बाद हमें इसे कॉपी कर लेना है। दोबारा से हमें इसे भी इसी फोटो के नीचे, यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो फोटो है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। बाद हमें अपनी गैलरी से यूट्यूब लोगो भी ऐड कर लेना है। यहाँ पर यूट्यूब लोगो को मैं यहाँ पर सेट करके आपको दिखा देता हूँ। यूट्यूब लोगो को यहाँ पर दोनों सन के बीच में लगा देना है। इसके बाद आपको एक इमेज और अपनी गैलरी से सिलेक्ट कर लेना है। इन सारी फ़ोटोज़ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर इमेज सेलेक्ट करने के बाद हमें बीच वाले बटन पर क्लिक करना है और स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे रिलेटिव साइज़ और इसे हमें हंड्रेड पे सिलेक्ट कर देना है और उसके बाद हमें अपनी फ़ोटो को सेट कर लेना है। इसके बाद हमें कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, उसको अनेबल करना है, पे ग्रेडियंट कलर पे क्लिक करना है और उसके बाद हमें प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, उसके बाद हमें कलर पर क्लिक करना है और इसे हमें पिंक कलर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हम डार्क पिंक सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद हमें ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें लास्ट वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है, उसके बाद हमें कलर पे सिलेक्ट करना है, इसको हमें ब्लैक सेलेक्ट करना है तो इसको ओके कर देंगे ब्लैक सेलेक्ट करके। इसके बाद एक और प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर बीच में एक और ऑप्शन ऐड हो जाएगा, उसको सिलेक्ट करना है, कलर पे क्लिक करना है और इसे हमें रेड पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके वाले बटन पे क्लिक करना है और ओके कर देना है। इसके बाद लेयर पे क्लिक करना है और हमें इस इमेज को लॉक कर देना है।
और उसके बाद हमें फिर से लेयर पे क्लिक करना है। इस thumbnail पर कुछ लिखने के लिए हमें टेक्स्ट ऐड करना पड़ेगा। उसके लिए हमें प्लस वाले बटन पर क्लिक करके और टेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर ए बना हुआ है, उस पर क्लिक करना है और एडिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर इसमें जो हमें लिखना है वो लिख देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद हमें नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप देखेंगे एक फ़ॉन्ट वाला ऑप्शन, फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर टेको बोल्ड वाला सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों, इस फ़ॉन्ट का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इस फ़ॉन्ट को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। इसको सिलेक्ट करना है और ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। साइज़ इंक्रीज़ कर देंगे। इसके बाद हमें कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ग्रेडियंट पे क्लिक करना है और प्लस वाले बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद हमें फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, कलर पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमें डार्क ग्रीन ले लेना है। इसके बाद हमें सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, कलर पे क्लिक करना है और लाइट येलो सेलेक्ट कर लेंगे, लाइट येलो। और उसके बाद हमें ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। इसके बाद राइट वाले बटन पे क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे हमें इस इसके बाद आप देखेंगे स्टाइल वाले ऑप्शन पे, यहाँ पर हमें इसे थोड़ा आईटैलिक वाले बटन पे क्लिक कर देना है और फिर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इससे आपका जो टेक्स्ट है वो थोड़ा तिरछा हो जाएगा, दिखने में अच्छा लगेगा। इसके बाद हमें स्ट्रोक वाले बटन पे क्लिक करना है, इसे एनेबल करना है और यहाँ पे हमें ग्रेडियंट वाले कलर पे क्लिक करके और यहाँ पर हम वाइट सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर हमें पाँच पे सिलेक्ट कर लेना है और डन कर देना है। यहाँ पर कोई एक कलर सेलेक्ट कर लेना है अच्छा सा और डन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इनर शेडो पे क्लिक करना है, इसे भी अनेबल करना है। यहाँ पे भी आपको एक अच्छा सा कलर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपको अच्छा लगे वो कलर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद डन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद थ्री डी शेडो पे जाना है, इसको अनेबल कर देना है और इसे डन कर देना है। फिर इसके बाद इस टेक्स्ट को अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना है जहाँ पे भी आपको रखना है। इसके बाद हमें इसी टेक्स्ट का एक कॉपी बना लेना है और उसे यहाँ पर लाके इसको भी एडिट कर लेना है, एडिट वाले बटन पे क्लिक करके। यहाँ पर हमें लिखना है बनाते हैं, ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इसे भी अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना है, लेकिन हम इसका कलर थोड़ा चेंज कर देंगे, इसलिए कलर पे क्लिक करना है, प्लस वाले बटन पे क्लिक करना है। और यहाँ पर इस बार हमें फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके कलर पे क्लिक करके और डार्क ग्रे वाला कलर सेलेक्ट कर लेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, कलर पे क्लिक करेंगे और इसे येलो सेलेक्ट कर लेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे और फिर ओके कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ये कलर बन गया है। इस लिखे हुए को भी हमें यहाँ पर सेट कर लेना है। इसके बाद हमें ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
इसके बाद हमें फिर से इस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना है और इसका एक कॉपी बना लेना है। कॉपी बने हुए टेक्स्ट को यहाँ पर लाना है और इसे फिर से एडिट कर लेना है। यहाँ पर हमें लिखना है thumbnail, लेकिन thumbnail हम पूरा नहीं लिखेंगे, एक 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 अक्षर को यहाँ पर लिखेंगे, एक एक अल्फ़ाबेट को यहाँ पर अलग अलग लिखेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिख देते हैं टी और इसे कर देते हैं ओके और इसे अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना है और इसका हमें फिर से कलर चेंज कर देना है। कलर चेंज करने के लिए कलर वाले बटन पर क्लिक करना है, यहाँ पर प्लस वाले बटन पे क्लिक करना है। इस बार हम फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके कलर पे क्लिक करके और इसका कलर रखेंगे हम वाइट। ओके पे क्लिक करना है। इसके बाद सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, प्लस वाला, और यहाँ पर हम ले लेंगे लाइट ब्लू। ओके पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो पहला अक्षर है वो लिख लिया है हमने। इसके बाद हमें सारे जितने भी हैं वो सारे अक्षर यहाँ पे लिख देने हैं। इसके बाद हम फिर से इसी का ही हमें कॉपी कर लेना है, इसे भी इधर ले आना है और यहाँ पर हमें इसको एडिट करके एच लिख देना है। इसके बाद हमें ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ये जो thumbnail हम लिखेंगे इसको हम कुछ इस तरीके से सेट करेंगे कि थोड़ा दिखने में अच्छा लगे। इसको सीधी लाइन में ना लिखते हुए हम इसको ऊपर नीचे सेट कर देंगे। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको किस तरीके से इसे सेट करना है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको लिख देना है। यहाँ पर हम कुछ इमेज और ऐड कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सचिन भाई का, सचिन टेक का thumbnail यहाँ पर दिखाने के लिए ऐड कर लिया है। यहाँ पर हम इसका साइज छोटा कर लेंगे। इसको इमेज को यहाँ पर सेट करने के बाद हमें एक और इमेज यहाँ पर ऐड कर लेनी है। इसके बाद हमें इस इमेज को भी सेट कर लेना है। इसके बाद हमें इमेज को सिलेक्ट कर लेना है, नीचे स्क्रॉल करके स्ट्रोक वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। इसे एनेबल करके यहाँ पर हमें वाइट कलर का स्ट्रोक दे देना है और नीचे नंबर भी हमें सिक्स पर सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद सेम हमें सेकंड वाली इमेज भी सिलेक्ट कर लेनी है, स्ट्रोक पे क्लिक करना है, यहाँ पर वाइट सेलेक्ट कर लेना है और, और नीचे यहाँ पर हमें फाइव पे सिलेक्ट कर देना है।
दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो thumbnail है वो यहाँ पर बनके तैयार हो गया है। कुछ इसी तरीके से आप भी अपना thumbnail बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.
What you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you.